अब हम मुर्व करते अपने अगले कोशिन के और कोशन वन वन दे मोस्ट इंपर्ट कोशनों में से एक है यह बोर्ड में जो आ सकते है संभावने जिसकी है क्यों है इसकी संभावना आने की एक्जाम्पल नंबर टू इसी एक्सरसाइज का आपने देखा पूरा एजटीज है ठेक है आप एक कोशन स्क्रीन पर लिखा हुआ है आप एक पर पर खोड़ ट्राय करिए नहीं आता है फिर मैं करता हूँ ट्राय कर लिए बिटा एक कोड़ है जिसकी आपको रिडियस दे रखा है बारा सेंटीमेटर तो जैसे बारा सेंटीमेटर रिडियस दे रखा है तो आप साथ के साथ लिख लोगी एक रिडियस आर बिट इस एक कुस्ट ट्राय का एंगल बनाकर बैठता हूँ यहां पर जो एंगल बनाया सेंट्र सेंट्र से एंगल बनाता हूँ किताना 120 का फाइंड दा कोर्सपोंडिंग सेग्मेंट अव दा सरकल देखो कोड हमारा कौन सा यह जो लाइन नीचे दिख रहे है कोड हमारा अगर हमको नामकरन देना हो तो इसको ओ भी और इस कोड़ नाम दिया हमने एपी कोड़ नाम के दिया हमने एपी और नीचे के बालना होता है उसको पहले लास्ट न अपना फर्स इंब दो हम लिखते हैं रही कि अब ऑफ ता है को पो सेग्मेंट ऑफ सर्कल कि सेग्मेंट ऑफ सर्कल कि अब हम जो जो हम सेग्मेंट का एरे निकाल रहे हैं उसका नाम क्या है वह पहले लिखो अब सेग्मेंट कैसे निकलता है हम जानते हैं क्या है अगर कोड में से सेक्टर में से ट्राइंगल को गायब कर डालते हैं सेक्टर में से ट्राइंगल को गायब कर डालते हैं सेक्टर में से ट्राइंगल को गायब कर डालते हैं अब सेग्मेंट क्या नीचे वाला पोडिशन आपको यह segment था, इसको निकालेंगे कैसे, पूरे sector में से minus कर दू ट्राइंगल को यह रिखो, तो हम यहाँ क्या लिख सकते हैं, area of triangle, triangle का नाम क्या है बेटा, AOV, minus करता हूँ, किस में से minus करता हूँ, area of, सरी, area of यह आपको बेटा sector लिखना आपको, यहाँ पर छोटा सा पार, area of sector, sector कौन से बेटा आपका, O, A, C, B, minus का, अब area of triangle, जो कि है बेटा परा, AOV, ठीक है, A to the sector, sector का नाम है, O, A, C, B, में से minus करते हैं, O, A, B को, got it, अब area of sector, sector निकाले का फूर्म लेका होता है, theta अपने 360, pi r का square, minus का, area अगर ट्राइंगल की बात करो, ट्राइंगल का फूर्म में क्या होता है, अगर हमको area निकालो, half base into height होता है अपना, तो हम लिखेंगे half, base कितना है, base तो देखो, अब base और height, कि दो चीज़ पर considerable करना, क्यों, क्योंकि generally हमको height हमको नहीं पता चलता, किसी भी triangle में, ये triangle मानो, इस triangle के अंदर, अगर कोई 90 degree कर नहीं बना, तो height वो नहीं कहलाएगी, क्या कहा है मैंने, अगर 90 degree नहीं बना, तो वो height नहीं कहलाएगा हमारा, नहीं, base हम define कर पाएगे, तो हम इसमें कहते हैं, पर्पेंडिकल 90 degree रोड्रान करते हैं, अब कैसे ड्रान हुआ इस triangle के अंदर, जैसे O, A, B, हम जानते क्या हैं, अगर center से, code की तरफ कोई भी लाइन खीजी आती है, center से, अगर code की तरफ कोई भी लाइन खीजी आती है, पर्पेंडिकल रोड्रोम होता है, तो यह पर्पेंडिकल रोड्रोम होगा आपका, इस ठेक है, तो इसको नाम देता हूँ में D, अब, इस triangle में देखेगा, O, A, D, अगर हमको, इसमें विटा, O, D पता हूँ, O से लेके, half base into height, ठीक है, base कितना होगा, base तो मेरे A भी होगा, into में, height की बात करता हूँ, तो height के ओग अपना O, D होगा, got it the point or not, ठीक है, ध्यान फर्माना यहाँ पर, इसमें हमको angle भी given था, जोकि theta is because to 120 degree था, एक triangle बाने यह, इस triangle के अंदर, A, D और O, यह 90 degree है, यह हमारा 60 degree बना है angle, और यह अपने को द्रहकर 12 cm, अब हमको निकालना है, बिटा, O, D निकालना है, और A, B निकालना है, A, B निकलेगा कैसे, अगर हम AD कर डबल कर देख, अब हमारा A, B निकल किया आ जाएगा, पहले निकालना डर अपना O, देख, थीटा के सामने वाली साइड, हमको एक चीज़ पता है ध्यान से, कि अगर एक angle दिया हो, और एक side दिया हो, एक angle दिया हो, और एक side दिया हो, तो कौन सा function लगएगा, ट्रिमिनमेटर्य फंक्षन लगएगा, इसमें dita के सामने वाली side के आफर perpendicular or ये को जागा base आपको क्या निकलना है base निकलना तो और ये side के है hypotenuse 90-degree के सामने वाली होती है hypotenuse base और hypotenuse के अंदर relation कुण सा होता है हमारा बतां base और hyperٌ 2010 पाकिस्तान, भू का प्यासा, हिंदुस्तान, हरा तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर अगर हम cos function लगाते हैं cos 60 degree लगाते हैं तो क्या होगा अपना मेटा base क्या है अपना od और hypertonus की बात करता हूँ तो oa होगा cos 60 की बात करता हूँ cos 60 क्या होता है value cos 60 होगा 1 by 2 od की बात करें तो oa कितना है बेटा अपना 12 cm ठीक है यह जो 12 है इससे अगर cut करें तो 12 अगर 1 set multiply गो 12 upon me 2 which is equals to 6 cm होगा तो हम यहाँ से कह सकते है od की जो value होगी od की जो value है 6 cm चलो एक तो निकाल लिए आपने 6 cm अब बात करते हैं a a b इसमें ज़रूरी है कैसे निकाले a b निकालने के लिए सबसे पहले आपको a d निकालना पड़ेगा उसका double करेंगे तब ही तुमारा क्या निकालेगा a b निकालेगा now a d निकालने के लिए a d क्या परपेंटिकुला है और यह हाइपोटेनियस परपेंटिकुला हाइपोटेनियस के इनार कुनसे रिलेशन होता है पाकिस्तान अपानमे हिंदुस्तन पाकिस्तान वोाका प्यास ही हंदुस्तन हरा वड़ा तो पाकिस्तान परपेंटिकला अपनमा happening है यहां यहां धीजagtाzar कि mathe ्मेंस कितना हमारा एो और AO की बात करता हूँ तो AO हमें जाएगा 12, इस 12 को चाहो तो यहीं से कट कर तो 6 आजएगा, 6 की मेंटेप्लाइ रूट 3 हो जाएगी, तो AD की वेल्यू आजएगा, 6 रूट 3, AD निकल के आजएगा, अब धियान फर्मा ना, यहाँ पर जन्रल बच्छा करते है, AD की वेल्यू तो आगई, बट, AD की वेल्यू आईए, हमको AB की चाहिए, और AB क्या होता है, इसका डबल होता है न, तो AB क्या निकल के आजएगा, 12 रूट 3, कि जब 2 के मेंटिप्लाइ करेंगे, तो क्या हो, 12 रूट 3, पस, एक यह चीज़ धियान रखना, 12 रूट 3, और OD की वेल्यू धियान रखना, बाकि सब बहुत चोटा सा कुशन, दिखने में थोड़ा बड़ा दिख रहा है, बट एक बार जब समझ मा आ जाए गरें, बहुत अच्छा लगए कुशन करने में, सबसे पहले बटे हैं यहां तक आपनो डान कर लो आराम से, कर लिया, थीटा, एंगल कितना दिया था अपने को, 120 टिगरी के एंगल दिया था, टोटल, अपोन 360, पाई की वेल्यूटर, इसने बोला है 3.14 रखो, तो 3.14 रख दो, या 22 बाई 7, तो यहां पर क्या दे रखा है, 3.14 बोला है, 3.14 रख दो, चलिए बोट 22 बाई 7 रख पर है, रिडियस की वेल्यूटर के इतने है अपनी, रिडियस है अपना 12 सेंटिमेटर, तो 12 इंटू 12 हो जाएगा, ठीक है, नौ, माइनस का, ए बी, ए बी क्या निकला था अपना, ए भी निकला था बेटा, 12 रूट 3 अपना, 12 रूट 3, इंटू, ओडी केतना निकला था आपका, 6 सेंटिमेटर, ठीक है, यहाँ बाई हम 6 से बीते हैं, 2 से कट कर था 12 को, तो आया 6, तो 6, 6 जा 36, रूट 3 तो इधर आजाएगा अपना, इधर माइनस करते हैं, तो इधर क्या आएगा, देखो, 0 से 0 कटा, 12 के टेवल में 36 आता है, तीन बार पे, नौ, 3 के टेवल में 12 करता है, बेटा, 4 टाइप पे, तो 4 इंटू 12 होता है, बेटा, आपका, 4 इंटू 12 केतना होगा, 48 हो जाएगा, तो 22 इंटू 48 अपन में 7 आ जाएगा, यहाँ तक कोई डाउट है, अगर कोई भी डाउट बनता है न, तो आप थोड़ा पेशन्स रखना, एंड और वीडियो तक आपको पूरा, क्लियरली कॉंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, अब 48 की मंटिप्लाइ 22 में करता हूँ, एक तरीका एक शॉट ट्रेका अगर लास्ट में अगर नहीं आए न, बोड में, तो पहला तो यहाँ पर ब्रेकिट लागा न, सेंटीमेटरेस को लेका है छोड़ देना, अगर टाइम नहीं मिलता तो, यहाँ पर देखना है, 7 की ट्रेका उन्टीमेटरेस सेंट अगर तो 49, लगभग साथ बार पर जाएगा, तो साथ की जो मंटिप्लाइ करोंगे 22 में, तो आंसार जो भी एप्रॉक्स आंसार देखना आएगा, तो लोग करके देखते हैं आपर, 48 इंडू 22, तो इधर जाएग 96, इधर जाएग 96, 6, 15 और 10, तो 1056 अपर में 7, अब इसी नमबर को अगर मैं 5 से डिवाइड करता हूँ, 7 से डिवाइड करता हूँ, 7 मंज़े 7, 10 माइनास 7 एकोस 3 आजाएगा, 5 नीचे, 75 जो बिटर 35 आजाएगा आपर, ठीक है, 6 आपर नीचे उतर जाएगा, अब 6 नहीं जाता, तो पहले 0 आएगा, दिहान रखना, पहले 0 आएगा तब जाकर पॉइंट, तो इसको कैंसल आउट पर दाएगा, तो 7, 7, 49, 7, इधर 56, बिटर 56 आएगा, और इधर 4, पॉइंट साइद दुबारा 0, 7, 35, तो इसको सॉल करेंगे, तो 150 आपोन में 85 आजाएगा, माइनस करता हूँ, 36 इंटू रूट 3, और ये साइड मगा चाहो तो पता है, बोर्ट में क्या करना, एक लाइन खीचना और साइड में करते रहना, 36 इंटू रूट 3, 36 मतलब रूट 3 की वैल्यों होते है, 1.73, इंटू में करते हैं, हम 36, ठीक है, 6 रिजा के आगए बटा 18 होगा, 7 फाइज रिटी बार 7 रिटी बार 7 रिटी बार 42, 42 प्लस का 1, 43, 6, 6 में जा 6, और 4 होगा 10, 3 रिजा होगा 9, और 9 और 3 होगा 12, एक और एक होगा 2, और एक 6, पॉइंट बेटा इधर लगाता, तो पॉइंट आप इधर ही रहें देंसे, तो केतना है अगर, 62.28, यहाँ तपको डाउट है, कुछ भी थोड़ा बहुत भी डाउट है तो पूछो, पूछो को कैसे रिकॉड़ेट वीडियो है, डाउट होता है, काम करना, कमेंट में डाल देना, ठेक है, अगर जैन में लगता है, तो मैं कमेंट मांसर देदूँगा, या पर कोई कॉइप्ट मेरे गार्डिंग अपर डाउट है, तो अब सरी कहा दो, कि सरी मेरे को ये कॉंसेप्ट नहीं आता है, क्या आप अगर नेक्स्ट वीडियो में समझा सकते हो क्यों, जैन उसके बाद हम देखनेंगे, ठेक हैं आगे, नौ, या देट इस, वन फिफ्टी, पॉइंट ये फाइफ, माइनस का करता हूँ मैं, शिस्ट टू पॉइंट टू एट, माइनस करा, पंदरा से एट कितनी बहर पर जाएगा बटा, साथ, साथ में से दो जाएगा बटा, पाँच, ठेक हैं, दस में से ये देखा, दस में से दो जाएगा तो बचा, आट, फोर, फॉर्टी में से सिख जाएगा तो बचा कितना एट, यही आ रहा है, फॉर्टी में सिख जाएगा एट, तो हमारा जो आंसर आया, तो यहाँ पर भी लिख देता हूँ, शिक्ट टू पॉइंट, इसको माइनस करा, तो आज में 88.57 अंसर है, cm2, लास्ट में भी पॉरा आंसर कम लिटना है, लास्ट में स्टेटमेंट के तोर पे लिखना, अगा एडिया और पॉर्टी में सेग्मेंट, अफ दे सरकल इस एक्वल स्टू, 88.57 cm2, ठीक, गॉर्टी अंसर और नॉट?